हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए बात करते हैं नेटफ्लिक्स की DarkSeason1 से रिलेटेड इसके पार्ट 2 के बारे में, जिसकी डिटेल जानने के लिए आपको इसके पहले पार्ट की वीडियो देखनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर मैंने स्टोरी को काफी कंटिन्यू रखा है, जिसे मैंने इस सीरीज में दिखाए गए सभी के सभी फैमिली ट्रीज के साथ साथ टाइम की डिटेल भी काफी अच्छी तरीके से इसके पहले वाले वीडियो में एक्सप्लेन कर दी है, जिसे देखने के बाद ही मेरे हिसाब से आपको इस वीडियो को कंटिन्यू करना चाहिए, क्योंकि बाकी की डिटेल्स भी इस वीडियो में ऑब्वियसली स्पॉइलर से भरी हुई है, इसलिए स्पॉइलर वार्निंग तो बनती है। इसके अलावा अगर छोटे से रिकैप की बात करें तो पहली वाली वीडियो में शुरुआत हुई थी मिकेल नाम के बच्चे के गायब होने से, जिसकी तलाश करते करते इस सीजन में टाइम ट्रेवलिंग की बात निकल कर आई, जहां पर मिकेल सीधे टाइम ट्रेवलिंग कर कर 1986 में पहुंच गया है। और उसके अलावा एक स्ट्रेंजर सीधे एक साइंटिस्ट के पास पहुंचा है उसी की टाइम मशीन उसे दिखाने के लिए। तो अब आगे क्या होगा, चलिए उसी डिटेल पर बात करते हैं। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट आगे बढ़ने से पहले, अगर आपको मेरी ये मेहनत जरा से भी पसंद आती है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। सो फ्रेंड्स, स्टोरी की शुरुआत मैं 1986 से नहीं बल्कि प्रेजेंट टाइमलाइन यानी 2019 से करूंगा, जिसकी स्टोरी को मैंने इसके फर्स्ट पार्ट की वीडियो के बाद ही कंटिन्यू किया है, ताकि कोई भी चीज इस पूरे सीजन 1 से रिलेटेड बिल्कुल भी मिस ना हो। खैर, तो इस टाइमलाइन में कैथरीना को अपने हस्बैंड उलरिक की अफेयर हैना के साथ होने का पता चल गया है, जिसके बाद उलरिक अपनी वाइफ से माफी मांगता है और दूसरी तरफ रेजिना को अपनी ब्रेस्ट कैंसर की बीमारी के बारे में पता चलता है। और यहीं पर उलरिक शर्लट के साथ बात करने के बाद अपने भाई मैट्स के केस को भी स्टडी कर रहे हैं, जिसके टाइम पर उन्हें यह पता चलता है कि उसके पिता उसके बेटे के गायब होने के टाइम पर घर पर नहीं थे, जिसके बाद वो अपने पिता के पास उसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए जाता है, जहां पर उसके पिता टॉरेट उसे साफ साफ मना कर देते हैं। और फिर उलरिच की मां जेना अपने बेटे को काफी सारी डिटेल्स देती है, जैसे कि उसके पिता का अफेयर उन दिनों क्लाउडिया नाम की औरत के साथ था, जो कि रेजिना की मॉम है। और इसके अलावा जब उसका भाई मैट्स गायब हुआ था आखिरी बार, तो उसे उस टाइम पर रेजिना के साथ ही देखा गया था, जिसके बाद उलरिक यहाँ से सीधे रेजिना के पास पहुंच जाता है पता लगाने के लिए कि उसके भाई के साथ हुआ क्या था। जिसके बाद रेजिना उसे काफी सारे सच बताती है, जिसके बारे में उलरिक को पहले बिल्कुल भी नहीं पता था, जैसे कि उलरिक और कैथरीना उसे बचपन में बुली करते थे, जिसके बाद उस टाइम पर उसका सबसे अच्छा बेस्ट फ्रेंड मैट्स ही था, जिसके साथ वो उस रात भी बुली के टाइम पर घर पर आ रही थी। बट उसी रात उसका भाई मैट्स वहां से गायब हो गया। और इसके अलावा उलरिक को ये भी पता था कि रेजिना ने ही उसकी कंप्लेंट पुलिस स्टेशन में की थी, जिसके कारण उलरिक को अपने कुछ टाइम जेल में बिताने पड़े थे। तो चलिए उसी डिटेल्स पर आते हैं, जहां पर पुलिस स्टेशन में रेजिना नहीं बल्कि हैना गई थी अपने पिता सेबेस्टियन के साथ, जहां पर जाकर उसने ये गवाही दी थी कि उलरिक ने क्रिस्टीना का रेप किया है। और इस मौके की तलाश में ऑफिसर रेगोन बहुत ही टाइम से बैठे हुए थे कि कब उन्हें मौका मिले और वो कब जाकर उलरिक को पकड़े। और दूसरी तरफ आ जाए हैना पर, तो हैना बचपन से ही, जैसे कि मैंने आपको बताया, उलरिक को बहुत ज्यादा पसंद करती थी। और जब उसने उलरिक और कैथरीना को साथ देखा सेक्स करते हुए, तो उससे रहा नहीं गया कि वो ये बात झूठ झूठ जाकर पुलिस स्टेशन में बता दे, जिसके चक्कर में उलरिक पर एक बड़ा दाग लगा था, जिसे बाद में कैथरीना ने आगे आकर एक्सेप्ट भी किया था कि उन दोनों के बीच जो कुछ भी हुआ था वो उनकी मर्जी से था। जिसके बाद वहां पर भी हैना ने पहुंचकर कैथरीना से ये झूठ कहा था कि पुलिस स्टेशन में गवाही और किसी ने नहीं बल्कि रेजिना ने दी थी। जब जाकर प्रेजेंट में उलरिक को रेजिना ने अपने मुंह से बताया। जिसके बाद वो पुलिस स्टेशन में जाकर अपनी पुरानी फाइल निकालता है, जिस फाइल में उसे हैना का नाम मिलता है। यानी हैना जितनी मासूम बचपन में दिखती है वो वैसी है नहीं बिल्कुल भी, यानी कि वो उलरिक को पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। और अब तो उलरिक ने उससे ब्रेकअप कर लिया है, यानी आगे चलकर ये चीज उलरिक पर बहुत ही ज्यादा भारी पड़ेगी। और इसके अलावा इसी टाइम की मिकेल की बात कर ले तो मिकेल को यहाँ पर एडॉप्ट ऑब्वियसली रेगिना ने कर लिया है, जहाँ पर मिकेल की मुलाकात हैना से भी होती है, जो अपने पिता के साथ हॉस्पिटल में किसी काम से आई होती है। जिसके बाद उस हॉस्पिटल में नोआ का कैरेक्टर आता है, जो दोनों ही टाइमलाइन में बिल्कुल यंग है, जहाँ पर आकर वो मिकेल को भगवान से रिलेटेड कुछ बातें सुनाता है, जिस पर मिकेल बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता, क्योंकि मिकेल ऑब्वियसली फ्यूचर से बिलोंग करता है। और अब आते हैं जोनस पर, जो स्ट्रेंजर की दी चीजों को लेकर सीधे उस विंडन केव में पहुंच गया है, जहां पहुंचते के साथ उसे रास्ता दिखाने के लिए एक रस्सी मिलती है, जिसे पकड़कर वो एक डोर की तरफ पहुंच जाता है, जहां पर लिखा हुआ आता है सिक मिंडेसस, जिसका मतलब है कि दुनिया यहाँ से शुरू हुई। और इसके अलावा देखा जाए तो ये सीरीज एमिरेंस टैबलेट पर भी फोकस करती है, जिसकी डिटेल मुझे लगता है आपको नेट पर मिल जाएगी, जिस पर यही लिखा हुआ है कि दुनिया की शुरुआत किस तरीके से की गई है। अब इस टैबलेट पर लिखी हुई बातों को लोग अपने अपने हिसाब से कन्वर्ट कर कर अलग अलग लैंग्वेज में समझाते हैं। खैर तो आते हैं फिर से स्टोरी पर, जहाँ पर जोनस उस डोर को खोलता है, जिसे खोलते के साथ में ही काफी अजीब सी आवाज निकलती है, जिस आवाज को उसके स्टार्ट के एपिसोड में दिखाया गया था। और इसी के साथ साथ लाइट्स का भी फ्लिक होना यहाँ पर शुरू हो जाता है, जिसे नोटिस और कोई नहीं बल्कि पीटर डॉबलर और ट्रॉय टे नीलसन करते हैं। जिसके बाद वो एक डायरी निकालते हैं, जिस डायरी में टाइमिंग नोट्स होती है, जिसे देखकर हमें ये बात साफ साफ समझ आ जाती है कि ये डायरी उन टाइमिंग और डेट्स को बता रही है जिस टाइम पर इन डोर्स को खोला गया है। खैर तो जोनस उस डोर से एंटर करते हुए आगे जाकर दो रास्तों के एक जगह पर आकर रुक जाता है कि वो कौन सा रास्ता चूज करे। जिसके बाद वो एक रास्ते को चूज कर कर सीधे वहां से बाहर निकलता है और हमें पता चलता है कि जोनस यहाँ से सीधे 1986 में पहुंच गया है, जहाँ पर उसे पोस्टर मैट नीलसन के दिखते हैं और वहीं पर उसकी मॉम का यंग वर्जन उसे लिफ्ट देने के लिए भी खड़ा है, जिनसे वो लिफ्ट नहीं लेता। और दूसरी तरफ हमें दिखाए जाते हैं उलरिक, जो अपने भाई की फोटो को काफी ज्यादा गौर से देखते हैं और सीधे मॉर्गेज पहुंच जाते हैं, क्योंकि जिस बच्चे की उन्हें लाश मिली थी वो और कोई नहीं बल्कि उन्हीं का गुमशुदा भाई मैटसन नील है, जिसकी लाश अभी भी इतनी ज्यादा फ्रेश है, जो कि आज से ठीक 33 इयर्स पहले गायब हुआ था और प्रेजेंट टाइमलाइन यानी 2019 में भी वो बिल्कुल यंग है, बट अनफॉर्चुनेटली वो मारा गया है। और इसके अलावा बात करें नोआ की, तो नोआ की मुलाकात बार्तोस से हो गई है, यानी एक तरीके से नोआ बार्तोस को अपने साइड करना चाहता है और उसे किसी न किसी तरीके का मिशन देना चाहता है। और अब फिर से आते हैं जोनस पर, जिसे रास्ते में लिफ्ट बाद में ईगोन देते हैं, जो सीधे यहाँ से हॉस्पिटल आता है अपनी ग्रैंड मदर इनेस से मिलने के लिए, जहाँ पर उसे मिकाइल भी मिलता है, जिसे वो वहाँ से लेने के लिए जैसे ही पहुंचता है तो वो स्ट्रेंजर वहाँ पर उसे आकर रोक देता है और यही कहता है कि उसने अगर ऐसा कुछ किया तो उसकी एग्जिस्टेंस प्रेजेंट से मिट जाएगी, यानी कि जोनस का वजूद ही नहीं होगा प्रेजेंट में। जिसके बाद जोनस डिसाइड करता है कि वो मिकाइल को अपने साथ फ्यूचर में नहीं ले जाएगा। जिसके बाद वो फ्यूचर में पहुंचते के साथ में ही अपने डैड के उस लेटर को जला देता है। और दूसरी तरफ उलरिक अपने भाई की डेड बॉडी का पोस्टमार्टम करवाकर ये पता लगा लेते हैं कि ये लाश बस 16 घंटे ही पुरानी है, जो कि उलरिक के हिसाब से बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं। जिसके बाद उलरिक यहाँ से सीधे अपने भाई की फाइल को स्टडी करने के लिए पहुंच जाते हैं। जिसके बाद उन्हें पता चलता है कि ईरॉन उसके भाई के केस पर काम कर रहे थे, जिन्होंने पूछताछ के लिए हेल्गे को बुलाया था, जो कभी भी पूछताछ के दौरान वहां पर पहुंचे नहीं। जिसकी झलक हमें पास में भी दिखाई जाती है कि ईगोन अपने बॉस के कहने पर ईगोन के पास पहुंचता है और उसे पूछताछ के लिए पुलिस स्टेशन बुलाता है, क्योंकि जिस रात मैट्स गायब हुआ था उस रात हेल्गे पावर प्लांट में काम कर रहा था। और अब प्रेजेंट में उलरिक का शक ईगोन पर ज्यादा आ गया है। जिसके बाद वो अपनी बॉस यानी कि शैलोट को हेल्गे को इन्वेस्टिगेट करने के लिए कहता है, जिसके बाद शैलोट उसे साफ साफ मना कर देती है ये कहकर कि हेल्गे को डिमेंशिया है, यानी कि उन्हें कुछ भी याद नहीं रहता। उल्रिक यहाँ पर अपने बॉस की बात ना सुनते हुए सीधे हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं हेल्गे से पूछने के लिए, जहाँ पर ऑलमोस्ट उल्रिक उन्हें डराकर मार ही देता। जिसके बाद शैलोट सीधे सीधे उल्रिक को सस्पेंड कर देती है। जिसके बाद उल्रिक की माँ उसे अपने भाई के कुछ दिन पहले गायब होने की कुछ डिटेल्स देती है। एक शख्स जो दिखने में फादरी था वो किसी डिसफिगर फेस वाले शख्स से बात कर रहा था, जो कि और कोई नहीं बल्कि हेल्गे का मिड यंगर वर्जन था, यानी ईयर 1986 वाला। खैर तो उल्रिच यहाँ से सीधे हॉस्पिटल फिर पहुंचता है, जहाँ पर उसे हेल्गे नहीं मिलते, लेकिन वहाँ पर उसे टाइम थ्रू की वो बुक मिलती है जिसमें उसे रेड धागे के साथ वैसा ही कॉइन मिलता है जैसा कॉइन उल्रिक ने अपने भाई की डेड बॉडी पर देखा था। जिसके बाद वो शैलोट को कॉल कर कर ये कंफर्म करता है कि हेल्गे ही बच्चों को किडनैप करता है। जिसके बाद वो हेल्गे का पीछा करता है, जो हेल्गे यहाँ से सीधे शहर की उसी विंडन केव की तरफ जा रहा है। और दूसरी तरफ आ जाए शैलोट पर न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के सर्च वारंट मिल गए हैं, जहाँ पर उसे कुछ भी नहीं मिलता क्योंकि उसी पुरानी जगह से सारे के सारे बैरल्स को हटा दिया गया है। इसके अलावा शैलोट को उन्हीं की फैमिली की तरफ से ओन की गई एक और कैबिन के बारे में भी पता चलता है, जिसके बारे में वो अपने हस्बैंड पीटर से पूछती है, जिसके जवाब में अगेन पीटर उससे झूठ कहता है। और दूसरी तरफ हेल्गे से रिलेटेड ये भी डिटेल पता चलती है कि जिस दिन हेल्गे को इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया गया था उस दिन उसका एक्सीडेंट हुआ था, जिसके बाद उसे डिमेंशिया यानी कि भूलने की बीमारी हो गई थी। इसके अलावा हेल्गे यासिन की डेड बॉडी को एक तीसरी टाइमलाइन में फेंक कर वहां से भाग जाता है, जो टाइमलाइन 1953 की है। और हेल्गे ये सब ऑब्वियसली नोवा के कहने पर ही कर रहा था, और नोवा उन सभी बच्चों का एक्सपेरिमेंट और कहीं नहीं बल्कि उसी केबिन में करता था जिस केबिन में शैलोट को ब्लू पेंट्स का छोटा सा टुकड़ा मिलता है, जहाँ पर इसके पहले एरिक, यासिन और मैट्स को लाकर मारा गया, यानी कि एक टाइम मशीन को एक्सपेरिमेंट करते वक्त, जिस चक्कर में उनकी आंख और कान पूरी तरीके से फट जाते। खैर तो नोवा के कैरेक्टर से हमें यहाँ की ऑफिशियल टाइमलाइन वही 1953 की पता चलती है, और ये भी नोवा के बैक पर एमरल्ड टैबलेट का टैटू बना हुआ है। और अब आते हैं प्रेजेंट में, जहाँ पर उल्रिक ओल्ड हेल्गे का पीछा कर रहे हैं, जिन्होंने उस केव के डोर को खोला है और उसी रास्ते उल्रिक भी उनका पीछा कर कर पहुंच गया है। जिसके बाद वो वहां से उन दो रास्तों में से एक रास्ते को चूज कर कर सीधे 1953 में पहुंच जाता है और ओल्ड हेल्गे 1986 की टाइमलाइन में। तो अब यहाँ पर इंट्रोड्यूस होती है तीसरी टाइमलाइन यानी कि 1953 की टाइमलाइन, यानी कि अब कैरेक्टर चेंज हो गए, यानी जो बूढ़े हैं 1986 में वो हमें इस वर्जन में बिल्कुल यंग दिखाए जाएंगे। जैसे कि इगोन की ही बात कर लो, जो कि ट्रीटमेंट फैमिली से बिलोंग करते हैं और यहाँ पर उनका यंग वर्जन एक डिटेक्टिव ही है और उनकी वाइफ का नाम है डोरिस। और हमें इस टाइमलाइन में यंग क्लोडिया भी दिखाई जाती है, जिसके घर यंग हेल्गे पढ़ने के लिए आता है। और इसके अलावा इस टाइमलाइन में हेल्गे के माता पिता यानी कि ब्रांड भी यंग है और उनकी वाइफ रेगिटा डॉबलर भी। और इसी टाइमलाइन में साइंटिस्ट SG हेनेस भी यंग है। और आ जाए कैनवल फैमिली पर तो एनलिस यहाँ पर हमें काफी यंग दिखाई गई है और इसके अलावा जेना भी, और ये दोनों बेस्ट फ्रेंड है। और इसके अलावा उलरिच के पिता इस टाइमलाइन में बहुत ही छोटे बच्चे हैं और इस टाइमलाइन में उलरिच की ग्रैंड मदर एगेनिस नीलसन भी हमें दिखाई गई है, जिनके पिता की यहाँ पर अभी तो कोई डिटेल नहीं। खैर तो आते हैं अब स्टोरी पर, जहाँ पर उलरिक की मुलाकात अपने पिता के यंगर वर्जन से होती है जो अपनी मॉम एग्नेस के साथ है, जहाँ पर उलरिच अपनी ग्रैंड मदर से ईयर पूछता है। और अब इस टाइमलाइन में हमें दो बच्चों की लाश उस पावर प्लांट के पास दिखाई जाती है, जिसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए ऑब्वियसली ईगोन पहुंचे हैं और छोटा हेल्गे भी उस लोकेशन पर पहुंच जाता है और सीधे यहाँ से अपने पिता को जाकर इसकी इन्फॉर्मेशन देता है, जहाँ पर उसकी मॉम को ये सारी चीजें बिल्कुल भी पसंद नहीं क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट है। और अब उसके पिता ब्रांड इन सभी झमेलों से काफी दूर रहना चाहते हैं, जिसके बाद वो यहाँ से सीधे उसी क्राइम लोकेशन पर पहुंच जाते हैं। और इसके अलावा उन दो बच्चों पर आए तो वो दो बच्चे और कोई नहीं बल्कि प्रेजेंट टाइमलाइन यानी 2019 के हैं, यानी कि यासिन और इरिक। यानी टाइम की मदद से एक ऐसा क्राइम किया जा रहा है जिसे सॉल्व करना नामुमकिन है। और अब उन बच्चों की वही पोस्टमार्टम होती है, जिसके बाद उनके कपड़े पर उन्हें मेड इन चाइना का ट्रेडमार्क मिलता है, जो 1950 के टाइम पर बहुत ही ज्यादा वियर्ड था। इसके अलावा हम हेल्गे को उसी केबिन में देखते हैं जहाँ पर बच्चों को रखकर एक्सपेरिमेंट किया जाता है, जिसके बाद हेल्गे वहां से निकलकर अपने घर पर जा रहा होता है तो उसे कुछ बच्चे बुली करते हैं, जिसके बाद उलरिक वहां पर पहुंचकर उससे यही कहते हैं कि उसे खुद के लिए लड़ना होगा। जिसके बाद उलरिक यहाँ से सीधे उसी साइंटिस्ट के यंगर वर्जन के पास पहुंच जाते हैं और उसे उसी की लिखी हुई किताब दिखाते हैं जो वो फ्यूचर में लिखेगा, ना कि अभी। जिसके बाद वहाँ पर दो बच्चियां आती है जो पावर प्लांट के पास मिली हुई लाशों की बात करती है और ऑब्वियसली ये दो बच्चियां और कोई नहीं बल्कि जैना और आइनेस होती है। जिसके बाद उलरिक उन बच्चों की बात सुनकर सीधे पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है, पर जाते जाते वो अपना जैकेट भूल जाता है, जिस जैकेट में उनके पास उनका मोबाइल फोन था, जो साइंटिस्ट के लिए अगेन काफी नई चीज थी। खैर तो उलरिक यहाँ से सीधे पुलिस स्टेशन जैसे ही पहुंचते हैं तो उन्हें वहाँ पर पहुंचकर ये पता चलता है कि उन दोनों बच्चे की लाश उनके बेटे मिकेल की नहीं है। बट इसी बीच ईगोन उलरिक को ध्यान में रख लेता है, जिसके बाद उलरिक इसी टाइमलाइन में बैठे बैठे यही सोचता है कि वो अगर इस टाइमलाइन में छोटे हेल्गे को मार देगा तो उनका बच्चा फ्यूचर में कभी किडनैप ही नहीं होगा। जिसके बाद वो हेल्गे को ढूंढकर उसे मारने की कोशिश करता है, जिसके बाद वो उसकी हालत बुरी कर कर उसे उसी के केबिन में जाकर छोड़ देता है। यानी हमें यहाँ पर ये बात पता चल जाती है कि हेल्गे को उसके फेस पर वो निशान कैसे मिला। और अब आ जाए एग्नेस पर, तो एग्नेस अपने बेटे टोरेंट को लेकर सीधे डेडमैन फैमिली के घर पर पहुंची है रहने के लिए, यानी कि वो उनके नए किराएदार है, जहाँ पर उनका स्वागत डोरिस करती है। और इसी बीच हम ये देख सकते हैं कि डोरिस और एग्नेस के बीच एक अलग ही रिलेशनशिप बनी है। जिसके बाद डोरिस अपनी बेटी क्लाउडिया को डोरिस को अपने साथ ले जाकर शहर दिखाने के लिए कहती है और इन दोनों के साथ हेल्गे भी आता है जो उस टाइम पर बिल्कुल ठीक है। जिसके बाद हेल्गे को काफी ज्यादा चिढ़ होने लगती है रोंटे और क्लाउडिया की दोस्ती को देखकर, और इसी गुस्से में वो क्लाउडिया के डॉग को उस केव के अंदर छोड़ देता है जहाँ से वो डॉग कभी भी रिटर्न नहीं आता। और दूसरी तरफ आ जाए एग्नेस पर, तो ईगोन वहाँ पर पहुंचकर एग्नेस से उनके पति के बारे में पूछता है, जिसके जवाब में एग्नेस यही कहती है कि उसका पति एक बुरा इंसान था जो कि पेशे से एक प्रीस्ट भी था, यानी कि यहाँ पर नाम हमें नुआ का सजेस्ट होता है, जिस पर अभी कोई कंफर्मेशन तो नहीं मिलती हमें। और यहीं पर हमें ये भी पता चलता है कि टोरेंटे के हाथों पर कुछ बर्न मार्क्स भी है जो कि शायद सिगार की वजह से आए हैं, जो सिगार उस एपिसोड में और कोई नहीं बल्कि एग्नेस पीती है। बट अगेन इसकी ऐसी कोई भी कंफर्मेशन नहीं है कि टोरेंटे को ऐसा टॉर्चर कौन करता था और टोरेंटे के पिता कौन है। खैर तो हेल्गे के ना मरने के कारण टाइमलाइन में कोई भी चेंजेस नहीं हो रहे, जिसके चलते ईगोन किसी न किसी तरीके से उलरिक को ढूंढ लेता है उसी केव के पास, जहां से उलरिक फिर से अपनी प्रेजेंट टाइमलाइन में जाने की कोशिश कर रहे थे। और वहीं पर उन्हें पता चलता है कि हेल्गे शायद अभी भी जिंदा है, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि टाइमलाइन में कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं। और ईगोन इतने प्रेशर में इसलिए आया क्योंकि हेल्गे के पिता अपने बेटे को ढूंढने के लिए काफी ज्यादा ईगोन को फोर्स कर रहे थे, जिसके बाद ईगोन का शक सीधे सीधे उलरिच पर ही गया, क्योंकि उलरिच वहां पर उन दो बच्चों की लाश के बारे में पूछने आया था और इसके अलावा हेल्गे के भी, जिसके चलते अब उस पर सीधे सीधे उन दोनों बच्चों के कत्ल का आरोप लगा दिया गया है और उसकी फोटो खींचकर अखबार में भी डाल दी गई है यह 1953 के। जिसके बाद उलरिक इगोन से यही पूछता है कि उसने पीना शुरू किया है या उसकी वाइफ के जाने के बाद वो पीना शुरू करेगा, जिसके जवाब में इगोन उलरिक से कुछ भी नहीं कहता। तो अब इस 53 की टाइमलाइन से निकलकर सीधे आते हैं 1986 की टाइमलाइन में, जिस टाइमलाइन में हम उलरिक और कैथरीना को रेजिना को बुली करते हुए देखते हैं, जहाँ पर एक और कैरेक्टर का अपीयरेंस होता है जिसे गोली लगी है और उसके पास एक गन भी है और उसी गन से वो उलरिक और कैथरीना को डराकर भगा देता है। और ये शख्स और कोई नहीं बल्कि रेजिना का फ्यूचर हस्बैंड अलेक्जेंडर है, जो कि अपने पासपोर्ट को जंगल में छुपा कर आता है, क्योंकि उसका असली नाम बोरिस नीलवुड है, जिसे जंगल में पासपोर्ट छुपाते हुए और किसी ने नहीं बल्कि हैना ने देखा है, जिस पासपोर्ट को अपने साथ ले गई, क्योंकि हैना को लगता था कि वो इस पासपोर्ट का फ्यूचर में यूज करेगी अच्छा खासा, जो कि ऑब्वियसली वो करने ही वाली है। खैर इसके अलावा हम इस टाइमलाइन में ये भी देखते हैं कि बोरिस खुद को ठीक कर कर सीधे पावर प्लांट पहुंच जाता है क्लाउडिया के पास, जहां पर वो अच्छा खासा इंटरव्यू देता है, जिससे इम्प्रेस होकर क्लाउडिया उसे एक काफी इंपॉर्टेंट काम देती है, यानी कि एक डोर बनाने का, जो डोर विंड इन केव्स को उस पावर प्लांट से जोड़ेगा। और उसके बाद क्लाउडिया को वहां पर उससे उसका पेट मिलता है, जिसे हेल्गे ने 1953 में उस केव में डाल दिया था और वो डॉग बिल्कुल ठीक है, जिसे देखकर क्लाउडिया बहुत ही ज्यादा शॉक में है। जिसके बाद हमें चेरनोबिल के उसी इवेंट की याद दिलाई जाती है जिस पर एक पूरी की पूरी HBO की सीरीज बनी है और उसी के चलते यहाँ पर एक टाइम होल क्रिएट हुआ है, जिसके चलते टाइम में ट्रेवल किया जा सकता है, जिस इवेंट को बहुत ही अच्छी तरीके से सीरीज में यूज किया जा रहा है। और क्लाउडिया ने ये सारी की सारी बातें ब्रैंडन से निकलवाई है, जो क्लाउडिया को अपना मुंह बंद करने के लिए कहते हैं। और दूसरी तरफ आ जाए बूढ़े हेल्गे पर, तो बूढ़े हेल्गे ने एक्चुअल में टाइम ट्रेवलिंग की है 1986 में, जहां पर वो खुद ही के वर्जन के सामने आकर उससे कुछ कहना चाहते हैं, क्योंकि ये वही दिन है जिस दिन हेल्गे को पुलिस स्टेशन जाकर रिपोर्ट देना है। जिसके बाद वहाँ पर ईगोन भी आते हैं उससे पूछताछ करने के लिए, लेकिन हेल्गे उस टाइम पर छुप जाता है और सीधे नोआ से जाकर यही कहता है कि वो लोग जो कर रहे हैं उसे बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा। जिसके बाद नोआ उसका ब्रेन वॉश करता है, जैसे नोआ ने बचपन से उसका और उसकी मॉम का किया है। यानी देखा जाए तो हेल्गे का कैरेक्टर काफी इनोसेंट कैरेक्टर है। इसके अलावा हमें उसकी मॉम से ये भी पता चलता है जब नोआ उनसे कुछ कन्विंस करने के लिए कहता है, जहाँ पर हेल्गे की मॉम नोआ को ये बताती है कि उनका बेटा उन्हें इसलिए नहीं पसंद क्योंकि वो प्यार की निशानी नहीं है, जिसके बारे में हमें वहाँ पर कुछ भी पता नहीं चलता। खैर तो आते हैं फिर से 1986 में, जहाँ पर हमें नोआ के प्लान के बारे में ये पता चलता है कि नोआ खुद की एक टाइम मशीन बनाना चाहता है, जिस टाइम मशीन से वो इन तीनों टाइमलाइन को छोड़कर बाकी दूसरी किसी और टाइमलाइन में ट्रेवल करेगा, जिस पर अब तक उसे सक्सेस नहीं मिली है। इसीलिए इस टाइम ट्रेवलिंग के दौरान कुछ बच्चों की मौत भी हुई है। खैर तो उसके बाद हेल्गे की मुलाकात सीधे अपने ओल्डर वर्जन से होती है, जो उसे यही कहते हैं कि उसे नोआ से दूर रहना चाहिए। जिसके बाद यंगर वर्जन का हेल्गे अपने ओल्ड वर्जन की बात नहीं सुनता क्योंकि नोआ ने उसका ब्रेन वॉश कर रखा है। और वहीं पर नोआ हेल्गे को ये बताता है कि उन्हें अगला किडनैप और किसी का नहीं बल्कि जोनस का करना है। और जोनस यहाँ पर फिर से टाइम ट्रेवलिंग कर कर 1986 में आया हुआ है अपने साथ मिकेल को ले जाने के लिए, भले से ही प्रेजेंट की टाइमलाइन में वो जिंदा रहे या ना रहे। जिसके बाद वो जैसे ही हॉस्पिटल पहुंचता है तो वहां पर उसे हेल्गे और नोआ मिलकर किडनैप कर लेते हैं और लाकर उसी रूम में रखते हैं जहां पर सभी बच्चों को पहले रखकर मारा गया था। और उसी रात को हेल्गे का एक्सीडेंट होता है, जो एक्सीडेंट और कोई नहीं बल्कि बूढ़ा हेल्गे करता है, जिस दौरान बूढ़े वर्जन की डेथ हो जाती है और यंगर हेल्गे उसी इंसिडेंट के दौरान डिमेंशिया का शिकार हो जाता है और इस तरीके से बूढ़े हेल्गे का खात्मा हो जाता है, वो भी ईयर 1986 में। और अब दूसरी तरफ आ जाए प्रेजेंट पर, तो प्रेजेंट में कैथरीना सीधे हैना के पास पहुंचती है अपने पति के बारे में पूछने के लिए, जिसके बाद हैना उससे काफी सारे झूठ कहती है, जैसे कि उसके पति की रिलेशनशिप उल्रिक ने नहीं बल्कि उसने खुद तोड़ी है। इसके अलावा उल्रिक ने उससे ये भी बताया है कि वो अपनी पत्नी कैथरीना से बिल्कुल भी प्यार नहीं करता, जिसके बाद कैथरीना पूरी तरीके से टूट जाती है। और यही नहीं, इसके अलावा हैना ने रेजिना के हस्बैंड अलेक्जेंडर को भी ब्लैकमेल किया है उसके बोरिस का पासपोर्ट दिखाकर, वो भी ये कहते हुए कि अगर उसने उल्रिक को बर्बाद नहीं किया तो वो उसका राज दुनिया के सामने रख देगी। यानी देखा जाए तो हैना पूरी तरीके से उल्रिक को बर्बाद करना चाहती है, जिसकी शुरुआत उसने ऑलरेडी कर दी है। और दूसरी तरफ आ जाए एक और बड़े ट्विस्ट पर, तो प्रेजेंट की टाइमलाइन में हमें क्लाउडिया का ओल्डर वर्जन दिखाया जाता है। जी हाँ, जो टाइम ट्रेवलिंग कर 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 काफी सारी चीजों को ठीक करना चाहती है, जैसे कि वो सबसे पहले अपने ग्रैंडसन बोरिस के पास पहुंचती है, जहां पर वो उससे मिलकर यही कहती है कि वो अपनी मॉम के पास जाकर ये कहे कि वो क्लाउडिया को माफ कर दे, यानी कि रेगिना के पास। इसके अलावा वो नोआ की भी वार्निंग बोरिस को देकर जाती है, जिस वार्निंग का बोरिस पर कोई भी असर नहीं पड़ता, क्योंकि बोरिस बाद में जाकर नोआ से मिलता है और यही कहता है कि जैसा आपने मुझे कहा था वैसा ही हो रहा है और अब आगे क्या करना है वो उन्हें बताए, क्योंकि नोआ ने सारी की सारी बातें जो बोरिस के दिमाग में डाली है वो बोरिस को बस यही बता रही है कि नोआ एक अच्छे की साइड है जो दुनिया को बचाना चाहता है और जोनस और उसकी ग्रैंड मदर एक बुरे साइड है जो किसी न किसी तरीके से इस दुनिया को खत्म करना चाहते हैं। और आ जाए स्ट्रेंजर पर, तो वो स्ट्रेंजर टाइम मशीन लेकर टाइम को बंद नहीं बल्कि एक वॉर्म होल को क्रिएट करेगा, यानी कि एक अलग ही टाइमलाइन। और अब आ जाए फिर से क्लाउडिया के फ्यूचर वर्जन पर, जो वहां से सीधे केबिन पहुंचती है, जहां पहुंचकर वो पीटर और ट्वेंटे को यही कहती है कि जैसा हो रहा है वैसे ही चलने दो, यानी कि जो डिटेल बुक में लिखी है उसी को उन्हें फॉलो करना है। जिसके बाद दीवार से एक पोर्टल क्रिएट होता है, जिस पोर्टल में से मैट्स की लाश गिरती है, जिस लाश को देखकर ट्वेंटे बहुत ही ज्यादा शॉक में चले जाते हैं, क्योंकि ये लाश उनके ग्रैंडसन की है, जिसे अब उन्हें जंगल में फेंक कर ठिकाने लगाना है ताकि पुलिस तक ये लाश पहुंच जाए। जिसके बाद पीटर क्लाउडिया की बात पर ज्यादा भरोसा नहीं करता, क्योंकि बुक्स के बाकी पेजेस गायब है, लेकिन फिर भी क्लाउडिया उन्हें यही कहती है कि सब कुछ इस पूरे टाइम के क्लियर हो जाने के बाद बिल्कुल ठीक हो जाएगा, यानी कि जो मरे हैं वो फिर से जिंदा हो जाएंगे और टाइम ट्रेवलिंग बंद हो जाएगी। ऐसी और भी काफी सारी बातें हैं जो क्लाउडिया उन्हें फिलहाल तो उस सिचुएशन में एक्सप्लेन नहीं कर पाती, यानी सही मौका और सही टाइम का वेट करना होगा उन लोगों को। और दूसरी तरफ क्लाउडिया ने एक और टाइम ट्रेवलिंग की है जो की है ऑब्वियसली 1953 की, जहां पर वो सीधे ब्लूप्रिंट लेकर उस साइंटिस्ट के पास पहुंच गई थी और उससे यही कहा था कि वो इस टाइम मशीन को बनाए। यानी देखा जाए तो साइंटिस्ट ने अपनी सारी की सारी मेहनत ऑलरेडी बने हुए होमवर्क पर की थी, जिसे बार बार किसी और ने लाने का काम किया। जैसे कि क्लाउडिया ने उस साइंटिस्ट को ब्लूप्रिंट्स दिए, जिसके बाद वो स्ट्रेंजर उसके पास उसी की बनाई हुई टाइम मशीन लेकर आया और उल्रिक ने उस साइंटिस्ट को अपना मोबाइल दिया और हाँ, उसकी टाइम की लिखी गई बुक भी। लेकिन इतना सब कुछ मिल जाने के बाद भी वो साइंटिस्ट उस मशीन को बना तो लेता है, लेकिन उसे स्टार्ट नहीं कर पाता, जिसे स्टार्ट करने का काम वो स्ट्रेंजर करता है उस कैन से कुछ सैंपल निकालकर, जो सैंपल एक ट्रक में भरे हुए थे वो भी अननोन लोकेशन पर रखे हुए, जिस लोकेशन का ऑब्वियसली उस स्ट्रेंजर को पता था, जहां से वो उस कैन में से सीजियम के सैंपल लेकर सीधे उसी साइंटिस्ट के पास पहुंचता है, यानी कि ईयर 1986 में। और हाँ, वो मशीन उस मोबाइल के फ्रीक्वेंसी से काम करती है, जिसके जरिए से उस मशीन में एक जगह खुलती है जिसमें सीजियम के सैंपल को ऐड कर दिया जाता है। और अब ये मशीन पूरी तरीके से रेडी है एक पूरा ब्लैक होल क्रिएट करने के लिए, जिसके बाद वो स्ट्रेंजर वहां से सीधे उस कैद जोनस के पास पहुंचता है, जिसे वो उस लोकेशन से छुड़ाने के लिए बिल्कुल मना कर देता है, क्योंकि अगर उसने ऐसा किया तो आगे चलकर उसका पास्ट खराब हो जाएगा। जी हाँ, यानी कि एक और ट्विस्ट कि वो स्ट्रेंजर और कोई नहीं बल्कि जोनस का अलग वर्जन है, जो कि फ्यूचर से यहाँ पर सारी की सारी टाइमलाइन को ठीक करने आया है। और उसे ये भी पता है कि इस रूम से जोनस एक्चुअल में कैसे बाहर निकलेगा और कहाँ पर जाकर पहुंचेगा। और यही नहीं, वो स्ट्रेंजर इस रूम में बनी हुई इस टाइम मशीन की प्रॉब्लम भी जोनस को बताता है, ये कहते हुए कि इस मशीन को सही पावर की जरूरत है, क्योंकि विंडन केव इस रूम के प्रॉपर नीचे है, जहाँ से एनर्जी निकलकर इस टाइम मशीन के थ्रू होकर गुजरती है, जो बहुत ज्यादा है। और तब जाकर जोनस उससे उसकी आइडेंटिटी पूछता है, जिसके बाद वो स्ट्रेंजर उसे सारी की सारी डिटेल समझाता है, जिसे सुनकर फिलहाल तो जोनस काफी ज्यादा शॉक में है। और इसके अलावा बात करें उस लेटर की, जिस लेटर को जोनस ने जला दिया था, जो लेटर उसे खुद उसी के वर्जन ने दिया था फ्यूचर से आकर, जिसके बाद जोनस को दूसरा लेटर उसकी ग्रैंड मदर आइनस ने भी दिखाया था, जिसे उसने कैरी कर कर अपने पास ही रखा था ताकि वो उसे आकर अपने यंगर वर्जन को दे सके। जिसके बाद जोनस का फ्यूचर वर्जन उस टाइम मशीन को लेकर उस विंडन केव के अंदर चला जाता है और उसे एक्टिवेट कर देता है, जिसे एक्टिवेट होने के बाद तीनों टाइमलाइंस में लाइट फ्लक्चुएट होना शुरू हो जाती है, जिसका एहसास हर एक टाइमलाइन में सभी को हो गया है। और इसके अलावा हमें आसमान में बड़ा सा ब्लैक होल क्रिएट होता हुआ दिखता है और जोनस के रूम में एक पोर्टल बनता है, जिस पोर्टल के थ्रू जोनस सीधे सीधे यंग हेल्गे को देखता है, जो अभी अभी उठकर खुद को संभाल रहा है। जिसके बाद वो दोनों खुद को टच करते हैं तो हेल्गे वहां से सीधे 1986 में पहुंच जाता है और जोनस यहाँ से सीधे फ्यूचर में, जिस फ्यूचर के हमने छोटे मोटे ग्लिम्स इसी सीजन 1 के एपिसोड्स में देखे थे, जैसे कि क्लाउडिया इसी फ्यूचर से आई है, जिसका ईयर 1952 का है। और अब जोनस उस टाइमलाइन में पहुंच गया है जिस केव से निकलकर वो सीधे बाहर आता है तो उसे फ्यूचर अच्छा दिखाई नहीं देता, जहां पर कुछ लोग आते हैं जिनकी आइडेंटिटी रिवील नहीं की गई, जिनमें से एक लड़की आगे आकर जोनस को नॉकडाउन करती है और यही कहती है कि फ्यूचर में तुम्हारा स्वागत है। और यहीं पर इसका पहला पूरा सीजन खत्म हो जाता है। तो अब आपकी क्या राय है इसके पूरे के पूरे सीजन 1 को लेकर, उस बारे में मुझे कमेंट कर कर जरूर बताइएगा कि मैंने इन दो पार्ट्स में आपको इसके दोनों ही सीजन को काफी सिंपल तरीके से एक्सप्लेन किया भी है या नहीं। और इसी के साथ साथ अगर आपको मेरी ये मेहनत जरा सी भी पसंद आई है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। और हाँ, इसके सीजन 2 से रिलेटेड भी मैं इसकी अगली वीडियो बहुत ही जल्द अपलोड कर दूंगा, क्योंकि उस पर भी ऑलरेडी मैंने काम शुरू कर दिया है, इसीलिए लाइक तो बनता है, क्योंकि सच में डार्क को एक्सप्लेन करने के लिए बहुत ही ज्यादा मेहनत लग रही है। और हाँ, इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe भी कर लीजिए और लगे तो उस बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। इससे होगा ये कि मैं अपने चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। इसलिए लाइक, Subscribe और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।